विदेशी बाजारों में कपास में आ रही तेजी के बीच कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी सीआई ने 2023-24 सीजन के लिए अपने कपास उत्पादन के अनुमान को बरकरार रखा है। दरअसल अधिकांश उत्पादक क्षेत्रों में कम पैदावार के कारण वर्ष 2023-24 के सत्र में कपास का उत्पादन लगभग आठ फीसद घटकर दो सौ चौरानवे लाख दस हजार गांठ रह सकता है। देश के उत्तरी क्षेत्र में पिंक बॉल वर्म कीट के संक्रमण के कारण इस वर्ष उत्पादन चौबीस लाख आठ हजार गांठ घटकर दो सौ चौरानवे लाख दस हजार गांठ रहने का अनुमान है। वहीं अगर कपास की कुल सप्लाई की बात करें तो जनवरी 2024 के अंत तक 170 किलोग्राम की 210.05 लाख गांठें सप्लाई होने का अनुमान है, जिसमें आयात और आरंभिक स्टॉक शामिल है। वहीं अगर घरेलू खपत और निर्यात पर नजर डालें तो जनवरी 2024 के अंत तक कपास की खपत 110 लाख गांठ होने का अनुमान है, जबकि 31 जनवरी 2024 तक निर्यात 9 लाख गांठ होने का अनुमान लगाया गया है। वहीं अगर अंतिम स्टॉक की बात की जाए तो जनवरी 2024 तक इक्यानवे दशमलव जीरो पाँच लाख गांठ होने का अनुमान है, जिसमें कपड़ा मिलों और अन्यों का स्टॉक भी शामिल किया गया है। वहीं अगर कुल कपास की सप्लाई की बात करें तो 2023-24 के सीजन के अंत तक 345 लाख गांठ पर इसे बरकरार रखा गया है, जिसमें शुरुआती स्टॉक और आयात को शामिल किया गया है। फिलहाल अगर देखा जाए तो इस सीजन के लिए कपास आयात का अनुमान पिछले वर्ष की तुलना में नौ लाख पचास हजार गांठ अधिक है। वहीं 2023-24 सीजन के लिए घरेलू खपत और निर्यात अनुमान पिछले वर्ष के समान ही रहेंगे। वहीं सीआई ने कपास सत्र 2023-24 के अंत तक यानी 30 सितंबर 2024 तक अपनी कुल कपास की सप्लाई को 345 लाख गांठ पर कायम रखा है। गनात्रा ने कहा है कि इस साल कम उत्पादन अनुमान के कारण आयात अधिक होने की उम्मीद है। सीआई ने यह भी कहा है कि कपास सत्र 2023-24 के लिए निर्यात पिछले साल के समान स्तर पर लगभग 14 लाख गांठ रहने का अनुमान है, जबकि वर्ष 2022-23 सत्र में निर्यात पंद्रह लाख पचास हजार गांठ का हुआ था। ऐसे में बाजारों में कपास की कीमतों में फिलहाल तेजी देखने को मिल रही है। चलिए आपको जानते हैं, बताते हैं कि आज मंडियों में कपास के क्या भाव देखने को मिले। अगर हरियाणा की मंडियों की बात की जाए तो आज हरियाणा की मंडियों में कपास का भाव नीचे में पचपन सौ तो ऊपर में सात हज़ार एक सौ के आसपास देखने को मिला है। सबसे पहले हम बात करते हैं पंजाब की मंडी की। धामनोद मंडी कपास का रेट नीचे में पचपन सौ दो तो ऊपर में इकहत्तर सौ पंद्रह रुपये देखने को मिला। वहीं संगरिया की मंडी में आज नरमे का भाव चौंसठ सौ इकतालीस रुपये रहा, जबकि बरवाला मंडी में आज नरमे का भाव सतासठ सौ रुपये तो कपास ऊपर में सात हजार पाँच रुपये बिकती हुई दिखाई दी। अब वहीं अगर हरियाणा की मंडियों का रुख किया जाए तो सिरसा मंडी में आज नरमे का भाव अड़सठ सौ ग्यारह रुपये जबकि कपास का भाव सतासठ सौ पचास रुपये रहा। वहीं आदमपुर मंडी में आज नरमे का भाव अड़सठ सौ सत्तावन रुपये देखने को मिला है। वहीं अगर ऐलनाबाद की बात की जाए तो ऐलनाबाद की मंडियों में भी आज नरमे का भाव छः हज़ार नौ सौ रुपये के भाव को छू गया, तो वहीं कपास छः हज़ार चार सौ रुपये के स्तर पर कारोबार करती दिखाई दी। वहीं भट्टू मंडी में की अगर बात की जाए तो भट्टू मंडी में नरमे की बोली आज छियासठ सौ पैंतीस रुपये पर लगी, जबकि कालावाली मंडी में नरमे का भाव छः हज़ार नौ सौ रुपये पर पहुंच गया। वहीं भूना मंडी में आज नरमे का भाव छः हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये तो कपास का भाव छः हज़ार पाँच सौ निन्यानवे रुपये पर देखने को मिला। Bureau report, market times TV.